सभा को क्रिप्या संबोर हिट करें भारत माता की भारत माता की भारत माता की मोई हमो अहम बाखी लोई रंगाली बिहु आरो अहम्या नवो बोर्खोर खुबेश्या घ्यापोन करिलो मैं मा कामाख्या और मा काली के चरणों में प्रणाम करता हूं हार देख शुब कामनाय देता हूं आज राम नवमी का एकिहासिक अउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखिर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलत करके उनका जन्मोच्षव अयोध्या के पवित्र नगरे में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बलिदान के सिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है साथियों इतने बड़े संध्या में आपकी ये उपस्तिति ये जन सहलाब महान ब्रह्म पुत्र के विस्तार से कम नहीं है और मैं तो देख रहा हूँ ये पबलिक मिटिंग तीन मंजिला है एक तो लाखों लोग मेरे सामने बैटे है दूसरे हज्जारों लोग उदर सामने उपर बैटे है और तीसरे सेंकडों लोग उपर बेट पर खड़े होकर के सभा सुन रहे है याने शायद पहली सभा होगी जो तीन मंजिला सभा हो रही है चार जुन को नतीजा क्या होने जा रहा है ये साप दिखाई दे रहा है दिखता है कि नहीं दिखता है चार जुन क्या होने वाला है ये आज पूरा देश देख रहा है और इसलिए लोग कहते हैं चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन जराब पुरी ताकत से आवा जाने चाहिए चार जुन चार जुन फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार शारे जुन चारे जुन आकोय बार साथ्यों 2014 मैं मोदे आपके बीच एक उमेद लेकर आया था 2019 में मोदी जब आया तो एक विश्वास लेकर आया और 2024 में आज जब मोदी असम की धर्ति पर आया है मोदी गारंटी लेकर आया है मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी अभी बोहाग विहू के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र भी जारी किया है बीजेपी वो पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चलती है एंडिये सरकार की योजनों में कोई भेदभाव नहीं होता उनका लाब हर किसी को मिलता है अब एंडिये ने ठाना है कि देश के हर नागरिक तक पहुँचकर जिस सुविधा का वो पात्र है वो सुविधा उसे दी जाएगी अगरे पांच वर्सों में गरिबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाए जाएंगे और बिना भेदभाव सबको मिलेंगे अगले पांच वर्षों तक आपको मुप्त राशान ऐसे ही मिलता रहेगा बिना भेदभाव मिलता रहेगा आप मुझे बताईए एंडिये सरकार की योजनाओं में आपको कहीं पर भी बेदभाव का सामना करना पड़ा है साथियों अब बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में एक और बड़ी गोशना की है जिसका लाप देश के हर घर को होगा और वो भी बिना भेदभाव के होगा आप जानते हैं हर परिवार में आजकल दादा, दादी, पीता, माता सत्तर साल के उपर के लोग परिवार में होते हैं और उनको कोई भी तकलिप हो तो परिवार के संतानों पर बोज पड़ता है बेटे के सारे प्लान बिगड़ जाते हैं अगर पीता, दादा, माता को कोई बिमारी आ जाए अगर बेटी की شादी का प्लान बना दिया है, और अचानक पता चले के पीता को बहुर घंबिर बिमारी आई है माता को घंबिर बिमारी आई है, तो बेटी की शादी का प्लान ही बिगड़ जाता है और इसलिए मोदी ने ताय किया है कि आप जो मेरे भाई बहन है जो पचास साल के होंगे, चालिस साल के होंगे, तीस साल के होंगे, साड़ साल के होंगे अपने भुजूर्ग माबाप की सेवा करते हैं अब मोदी ने ताय किया है मोदी ने गारंटी दी है कि आपके परिवार में 70 साल की उपर के जितने भी भुजुर्ग हैं उनकी बिमारी उनके इलाज की चिंता ये आपका बेटा मोदी करेगा इन भुजुर्गों को आउश्मान योजना के तहट पांच लाख रुपे तक की मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी वो बुजुर्ग गरीब हो मद्दमबर के हो गाम के हो शहर को हो सेलरी केटेगरी में आते हो किसान परिवार के हो या फिर उच्चवर के हो इसमें भी बिना भेद भाव उनकी इलाज की चिन्ता मोदी करेगा और उससे आपके पैसे बचेंगे आप अपनी योजना के हिसाब से अपने परिवार के सपनों को पूरा कर पाएंगे इतना बड़ा काम ये मोदी करने वाला है मेरा भाषान आगे बढ़ाने से पहले अब बारा बजने में कुछी पल बाकी है आयोध्या में और पुरे देश में प्रभुराम के जनमोच्व प्रभुराम के स्वागत का बहुत बड़ा भियान चल रहा है हम भी उससे जुड़ना चाहते हैं बले हम अयोध्या नहीं पहुच पाएं हम यहां से प्रभुराम के जनमोच्व में जुड़ने के लिए अब एक कुछी पल में वहाँ पर सूर्य तिलक होने वाला है आप भी अपना मोबाइल फोन निकाल करके उसकी फ्लेश लाइट चालू करके हम भी प्रभुराम को प्रणाम करें उस सूर्य तिलक की तरह हम भी अपने मोबाइल का फ्लेश निकाल करके फ्लेश चालू करके सब लोग अपने मोबाइल का फ्लेश चालू करें सब लोग बले दिखाई नहीं देगा लेकिन आप करें प्रभु राम को सुर्य तिलग हो रहा है तब हमारे मोबाइल फोन से भी प्रभु राम को हम प्रणाब कर रहे हैं हम भी सुर्य तिलग में हमारे मोबाइल के किरन भेज रहे हैं मेरे साथ बोलिए जय स्री राम, जय स्री राम, जय जय स्री राम, जय जय स्री राम, राम लक्ष्मन जान के, जय बोलो हनमान के, राम अलक्ष्मर जान के जय स्री राम जय जय स्री राम प्रभु राम के जर्वो सब को हम सब ने यहां से उसमें सरीख हो करके आज जब सूर्य देवता स्वयाम प्रभु राम जी के जन्बदीन को मनाने के लिए अयोध्या की धर्ती पर किरण के रुपए उतर रहे हैं पूरे देश में एक नया माहोल है और यह प्रभु राम का बर्थडे 500 साल के बाद आया है जब वो अपने निज गर में बर्थडे मनाने का सवभागे मिला है बले प्रभु राम चंद्र के प्रभु राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोशनाय की है आपका बिजली बिल जीरो आए, इसके लिए कमदाम पर सोलर पैनल दिये जाएंगे और उसके कारान आपका बिजली का बिल जीरो हो जाएगा अरे बिजली का बिल तो जीरो होगा आने वाले दिनों में जब आप इलेक्टिक वेहिकल खड़ी देंगे स्कूटी हो, स्कूटर हो, गाड़ी हो तो सोलार वाली बिजली से उसका चार्जिंग भी होगा और आज ट्राविलिंग का जो खर्चा है ना, पैट्रोल डीजल का जो खर्चा है वो भी जीरो हो जाएगा देश की करोड़ों बेहने आज स्वयम सहायता समू से जुड़ी है हमने लक्ष रखा है तीन करोड़ बेहनों को लखपती दीदी बनाएगे गाउं गाउं में हमारी बेहने ड्रोन पाइलट बनेगी इन फैसलों का बहुत बड़ा लाब हमारे आसाम के लोगों के यहां के गरीब, बंचीत, दलीट, किसान, पीडीट और चाय बागान के मद्दूरों को होगा साथियों जब किसानों की बात होती है तो यहां कोई खार भात को कैसे भूल सकता है यहां तो हर कोई जानता है खार खुआ असमीज इसलिए हमारी सरकार यहां के चावाल किसानों की खास चिंता करती है हमने खरीब की फसलों का MSP बढ़ाया है इससे यहां के लाखों किसानों को लाब हुआ है असम के किसानों को PM किसान सम्मान लिदी के तहट पाँच अजार चार सो करोड रुपे से जादा मिले है और अब BJP ने इस योजना को जारी रखने का एलान किया है यानि असम के किसानों को PM किसान सम्मान लिदी का पैसा मिलता रहेगा और वो भी बिना बेदभाव मिलता रहेगा साथियों आज पूरे देश में मोदी की गारंटी चल रही है और नौर्थ इस्टों खुद ही मोदी की गारंटी का गवा है जिस नौर्थ इसको कंग्रेस ने सिरब समस्याएं वी थी उसे BJP ने संभावनाओ का स्रोद बना दिया है कंग्रेस ने हलगा बाद को खाद पानी दिया मोदी ने पुर्वत्तर को गले लगाने का काम किया मोदी ने शान्ती और सुरुच्छा के लिए प्रयास किये जो कॉंग्रेश के साट वर्सों में नहीं हुआ वो मोदी ने दस वर्सों में करके जिखाया क्योंकि मेरे लिए आपके सपने ये मेरा संकल्प है आपके सपने ये मेरा संकल्प है और इसलिए हर पल आपके नाम, हर पल देश के नाम, हर पल आपके सपनों के नाम, और इसलिए 24 by 7, 24 by 7 for 2047. साथियों, मोदी ने ही अपने मुस्लिम बेहनों को तीन तलाक की टेंशन से मुक्ति दिलाई, हमने तीन तलाक की कूप्रथा के खिलाब कानून बनाया, इसका फाइदा ना सिर्ब मुस्लिम बेहनों को मिला, बल्कि उनके परिवार को मिला, पूरे परिवार को मिला, माता को मिला, पीता को मिला, भाई को मिला, तीन तलाक की वज़े से मुस्लिम बेटियों के साथ उनके परिवार की भी जिन्दगी तबाह हो रही थी इसका लाप असम की भी हमारी हज्जारों बेहनों को हुआ है साथियों असम का विकास इस बात का सबूत है कि जब नियत सही हो तो नतीजे भी सही आते है कॉंग्रेस पार्टी ने सियासी फायतों के लिए इस्षेत्र को अपने बेपंजे में फसा कर रखा था कॉंग्रेस के पंजे ने पुर्वोत्तर को इसलिए जकट रखा था ताकि उनके लिए ब्रस्टाचार और लूट के दरवाजे खुले रहे अब ये पंजाग खुल गया है तो असम्मे सबका साथ सबका विकास का मंत्र लागू हुआ है साथियों अभी कुछी दून पहले मैंने असम्मे देश की बहुत बड़ी सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी का सिलान्याद किया है इस सेमी कंड़क्टर असम्मली और टेस्ट फैसिलिटी पर 27,000 करोड रुपिय से जाद्य का निवेश किया जाएगा आने वाले समय में अकेले इस विनिर से इस खेत्र के युवाओं के लिए 15,000 से जादा रोजगार के अउसर बनेंगे आने वाले समय में पुरी दुनिया में असम्म को सेमी कंड़क्टर सेक्टर के एक बड़े हैब के रुपे पहचान मिलेगी ये शुरुवात आइकिहासिक है अब प्रत्यासित है इन नेरे इस खेत्र के विकास को एक नई शक्ति देने वाला है नौर्थ इसके नवजवानों को भविश्के भारत के हर्थ सेक्टर में नए अवसरों से जोड़ा जाए मेरे लिए सबसे बड़ी प्राक्विक्ता है और ये अवसर लगातार इसी तरह से बढ़ते रहेंगे ये मोधी की गारंटी है साथ यों असम आज केवल दूसरे राजों की बराबर ही नहीं कर रहा असम विकास के नए रिकॉर्ड बना रहा है जिस असम में सड़के नहीं होती थी वहाँ दस वर्ष में पतीस सो किलोमेटर नेशनल हाइवेज बने है दरांग, उदलगुरे, बारपेटा और कोकरा जार के लोगों के लिए अकेले इस छेत्र में ही करीब दो हजार करोड रुपे की सड़क परियोजनाव पर काम हो रहा है अज देश का सबसे बड़ा रीवर ब्रीज भूपेन हजेरिका सेतु असम में है अज देश का सबसे लंबा बोगी बेर रेल रोल बेज असम में है अब गुहाटी में ही असम का अपना एम्स खोल चुका है इसके अलावा बारपेटा और कोकरा जार में भी मेडिकल कॉलेज खोले है असम में पांच जिलों में कैंसर अस्पिताल खोलने की योजना भी परक्तेजी से काम चल रहा है असम को छे नई इंजिनिरिंग कॉलेज की भी सोगात मिली है नौर्थ इसकी उर्जा जरूरत को पुरा करने के लिए 90 अजार करोरपी की लागत से नौर्थ इस्ट गेस ग्रेट को तयार किया जा रहा है हाल ही में पीएम उर्जा गंगा योजना के तहर बरावनी गुहाटी पाइपलाइन को देश को समब्टिक किया गया है भाई यो बेहनों ये केवल विकास के आकड़े नहीं है ये सब का प्रयास का उदारण है यहाँ कहा जाता है राई जे नख जो का रिले नौई बोई यानि यदि सब लोग मिलकर काम करें तो कठीच से कठीच काम आशान हो जाता है अज हम आगे बढ़ रहा है आ लोगों के प्रयास है साथ कि यहां से मानस नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्बू बहुत दूर नहीं है बीजेपी सरकार देश में टाइगर्स के संख्या हमारे कालखन में बड़ी है और वन छेतर का भी विस्तार हुआ है कुछ समय पहले ही मैं काजरंगा नेशनल पार्क गया था और मैं देश का पहला प्रदानमत्री तो जो वहां रात को रुका था असम सरकार के इस सक्ति की वज़े से अब राइनों का शिकार बीचे दिनों की बात बन रहा है असम के यह बहुत बड़ी ताकत है बीजेपी ने अपने मेनिफेस्टों में संकल पर लिया है कि देश की हेरिटेज को ग्लोबल मैप पर ले जाएगी इसे ग्लोबल टुरिजम के भी असम आने की संभावना बड़ेगी असम में बड़ता टुरिजम या रोजगार के भी जादा से जादा मोके लेकर के आएगा साथ यह हम विकात भी और विरासत के मत पर चल रहे हैं हम बार पेटा को बोईकुन धाम मराकर नमन करते हैं इसी धर्ती ने स्रिमत संकर देव और मादो देवजय से संत दी है इसलिए आज अगर काशी में विश्वनात धाम का अंदिर्माण होता है तो असम में कामाख्या कोरिडोर की विराविकास भी किया जाता है बीजेपी सरकार की प्रयासों से असम के महान योद्दा लसित बोर्फुकन की 400 भी जैन्ती पुरे देश में मनाई और असम के गमोशा का ब्रान नेमेसर तो खुद आपका मोदी है लेकिन भाई जो भेनो कॉंग्रेस को देश की विरासत इससे भी दिक्कत है मैं असम के स्थानी ये परंपराव कोई कपड़े पहन लेता हूँ तो कॉंग्रेस वाले मजाग उड़ाते हैं कॉंग्रेस को असम के लोगों की भावनाओ की कोई परवा नहीं है साथ कि हमारे मुख मंत्री हमत अभीश्व सर्माजी असम के विकास के लिए इतनी महनत करते हैं कि हाँ कॉंग्रेस का स्कोपी खत्मा हो गया है कॉंग्रेस को दिया आपका वोट केंद्र में सरकार नहीं बनाएगा बीजेफू को दिया आपका वोट विक्सित भारत बनाएगा इस बार बार पेटा से फणी भुशन चोधरी जी को कोकराजार से जोयनता बासुमतारी जी को और गोहाटि से बहन बीजूल कलिता मेधी जी को आपके और यकॉर्ड वोट से जीताना है साथ मई को वोटिंग के पिछले सारे रिकॉर्ड तूटेंगे ना सारे रिकॉर्ड तूटेंगे ना हर बूथ जीतेंगे ना गर-गर जाएंगे मद्दान को जगाएंगे सुभे सुभे मद्दान कराएंगे अच्छा मेरा एक और काम है वो भी करना है आप गरगर जाना और गरगर जाकर के कहना के हमारे मोदी जी आये थे और मोदी जी ने परिवार के सब को प्रणाम पहुचाया है मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की जय श्री राम जय श्री राम बहुत बहुत धन्यवाद